सूर्य ग्रहन के मौके पर हमेशा धर्म नगरियों में लगने वाले मेलों पर भी अब करोना का असर पढ़ता दिखाई देने लगा है 21 जुन को लगने वाले सूर्य ग्रहन को लेकर कुरुशेतर के प्रशाशन ने अभी से अपनी त्यारी शुरू करती है इस बार त्यारी शुर्धालों की सेवा के लिए नहीं बलकि उन्हें धर्म नगर में आने से रोकने और एक स्थान पर इकठा ना होने देने के लिए की जा रही है कुरुशेतर के डीसी धरेंदर खटकडा ने बताया कि 21 जून को लगने वाले मेले के दिल धारा 144 लगाई जाएगी इस दिन कुरुशेतर के अर्ताली कोस के शहरों में किसी भी परकार के भीड के इकठा होने पर रोक रही इसके साथ ही इंटर स्टेट और इंटर डिस्ट्रिक आने वाले श्रधालों पर भी रोक रही जिने धरम नगरी में आने से रोकने के लिए बकाईदा ड्यूटी मजिस्ट्रेट म्यूट के गए हैं और नाकाबंदी भी की जाएगी के आप सब भी लोग जानते हैं कि 21 जून को कुर्शेत्र बलकि विश्व के अंदर सूरे ग्रان्द है और इसका जो यह सूरे ग्रेंड़ हो रहा है उसका धार्मिक महतव्य होता मीय और हर साल और हर बार जब भी ये सूरीगरण स्थरयेका होता है, तो मेले का आयोजन प्रशाशन की द्वारा किया जाता है, लेकिन इस समय जो कोविड के कारण से, जो परोना महामारी के चलते हुए, प्रशाशन ने ये निर्णे लिया है कि किसी भी तरहें का मेला नहीं लग करोना के दोरान भले ही देश के अनलोक होने के बाद सरकार की और से अब धार्मिक संस्थानों को खोलने की इजादत दी गई है लेकिन अब भी धार्मिक समागमों और आयोजन पर करोना का असर सास तोर पर देखा जा सकता है हालांकि ये सब कुछ जन्ता के हितों को ध्यान में रखते हुए किया जा रहा है क्योंकि आम तोर पर ऐसे मेलों के समय में लाखों की संख्या में श्रधालू एक स्थान पर इकठा हो जाते हैं जो कि इस महामारी के समय में सही नहीं है ऐसे में जरूरत है तो जन्ता को भी प्रशाशन के निर्देश का पालन करने की क्योंकि ऐसा करने से ही इस महामारी से बचा जा सकता है भारत नाइन के लिए कुछेतर से दर्शन कैठ की रिपोर्ट